हेलो एब्रीवन वेलकम तो एपी क्लासेज माई नेम इस प्रमोध हम करने हैं सीवेटी 2023 की तैयारे और जेनरल टेस्ट में एप्टीटूड वाले सेक्शन में जेनरल टेस्ट के एप्टीटूड वाले सेक्शन में आज हम पढ़ने वाले टॉपिक सिंपल एंड कमपाउंड ट्रस्ट यह टॉपिक साथ करने से पहले हम कल हमने बढ़ा था टाइम एंड वर्क है ना और हमने बढ़ा था स्पीड डिस्टिंस उसे रिलेट व्यूशन एवरेस स्पीड बोट में अप्स्ट्रीम डाउन स्ट्रीम है ना पाइप टैंक वाले ऐसे उसावाल हमने किया थे हमारा कवर हो गया लेकिन उसके लिए हमने असाइम्मेंट दिया था उसाइम्मेंट के क्वेश्चन अब हम डिस्क्रस करने वाले हैं पहले और उसके बाद फिर आज यह टॉपिक स्टार्ट करेंगे आज सिंपल कंपाउंड इंटर स्वर्म खतम कर देंगे उससे पहले सोथ है का कि आपांचमें का चेटे का डीफटैली सात में का बंबेअ मेड़ expos sia फॉमबे आठ मेंगा बी नोमे का रॉद दसमेंगा सी है यहस transformation of the का बी बहुत अच्छे सही है अभी तक 12 का 12 का बी आएगा बिटा कि चलो देखते हैं कि वेल्ब आउट है 13 भी डाउट है ठीक है दोनों देखते हैं वेल्थ सवाल दे रखे है अच जॉब जॉब इस दन बाइट 10 मैं इन 20 डेज जॉब इस डन बाइट 10 मैं जॉब करते हैं उसको 20 दिन में एंड 20 वोमेन इन 15 डेज त्वांटी वोमेन इन 15 डेज चलो सवाल में अभी तक इतना दे रखा है हाँ मेनी डेज विलिट टेक फॉर फाइफ मेन टेन वोमेन तो फिनिस डावर्थ अब डेज निकालने हैं हमें अब हमें सवाल में निकालना है डेज और दे कितने रखे हैं फाइफ मेन एंड टेन वोमेन सब्सक्राइब करते हैं अब हमें इनका कंबाइंड निकालना है यही तो दे रखा है वह एकलोता एकलोता दे रिया अब यहां पर निकालना है कंबाइंड बताओ बहीं कैसे करेंगे सवाल जोर्फ हाँ पाइफ में और टेन वोमेन का निकालनेंगे डेज निकालाएंगे कैसे क्या लिखा बताओ मैं क्या लिख हूँ यापर एक बार में नेक्स क्वेश्टन गवर देखनों नेक्स क्वेश्टन थार्टीन दे रख है आर एन एस कंडू जोब इन एट और ट्वेल देज रिस्पेक्टिवली इफ दिवर कोन अल्टरनेट इस विद आर बेगिनिंग इन हाव मने दिज दियर वोग क्या लिखो में क्या कैसे अप्रोच करूँ स्टार्ट कैसे करो कुशन को करना सॉल्फ एक मैं का 20 अपॉन 10 डिज कैसे कर लेगा अब सोचो दस आदमी मिलके एक काम कर रहे हैं और दस आदम हमें मिलके काम करने में 20 दिन का समय लग रहा है अगर वर्कफूस कम होगी तो टाइम ज्यादा लगेगा ना वर्कफूस अगर और ज्यादा होगी तो टाइम कम लगेगा अब यहां पर पहले एक मेंन का निकाल लेंगे कि एक मैं कि दो सो दिन में काम करेगा वो कि समझ रहे हो तभी तो दस आदमियों को बीसी दिन लगे हैं ऐसी एक वुमिन कितने दिन में काम करेगी एक मुमिन कितने दिन में काम करेगी बताओ बीस में फिटीन डेस में कर रहे हैं एक मुमिन को तिन सु दिन लग जाएंगे काम करने के लिए अगर यह दस होती तो यहां पर तीस दिन लग जाते हैं अब यह बीस है तो उनको पंदरा दिन लगे हैं बिसिकल हमने क्या किया इंको मल्टिप्लाइ कर दिया है याद है कल क्या फॉर्मल लिकवाए था वर्क इक्वल्स टू एन एच डी नंबर आफ मैण और वुमेन इंट्व आस इंट्व डेज तो वर्क हम निक जब निखाल रहे हैं तो 20 वुमें इंट्व पंदरा देज एक वुमेन को 300 दिन लग जाएंगी वो काम करने को और एक मैण को 200 दिन लग जाएंगी ये डेज है आपे हैं तो एक दिन में कितना काम करेंगे यह सिद्धा से इसकर ऐसे प्रोकल हो जाता है दोस्तों दिन में पूरा काम खतम कर रहे हैं तो एक दिन में उस काम का 1 by 200 पार्ट करेंगे समझा रहे हैं एक दिन में one by two hundredth work करेंगे वो ऐसी एक आदमी एक दिन में इतना काम करते हैं एक women एक दिन में इतना काम करती है तो हमें क्या है पांच में और दस वोमेन का निकान लें इनको कितना टाइम लग जाएगा वाइफ एंटू वन बाई 200 प्लस 10 एंटू वन बाई 300 यह क्या हो गया सरी यह हो गया हमारा पांच आदमी ओर दस वोमेन एक दिन में कितना काम कर पाएंगे समझा गई तो कितना काम कर पाएंगे वान अपॉन 40 प्लस वान अपॉन 30 यह यही तो है देखना और इसका एलसी में लेंगे तो कितना बन जाएगा यह है वन बाई 20 एलसी में आता होगा इसका ठीक है उपर 30 प्लस 40 70 सब्सक्राइब बन जाएगा नसाथ बनेगा शेवन बाई 20 यह बनेगा देखना आब यह सेवन बाई 20 क्या बन गया एक यह पांच में प्लस दस वुमें इन वन देख एक दिन में इतना काम कर रही है तो टूटल काम कितनी दिन में खतम होगा इसका एसी प्रोकल सीधा सा वन ट्वंटे अपॉन सेवन डेज में ऑप्शन है कैसा कुछ कि नुई रुख जा है तो वेल्ट के ऑप्शन क्या दे रख्या है है अब पॉन में 7 किस ऑप्शन में है या बी में और बी को 17 7 जा 17 7 एक 119 और प्लस एक 120 ये अब इस सवाल में ऑप्शन हमें दे रखा था ओनलाइन वाले देख लें इस सवाल में हमें ऑप्शन दे रखा था कैसे दे रखा था ओप्शन इस सवाल में एक ऑप्शन दे रखा है 17 बनपून 7 दे तो वही तो है ये कि समझा रहा है महीं कि आग्गे बढ़ते हूं अगला सवाल बताओ ठीक है यह हो गया हमारा अब है हमारा 13th question 13th का हो गया हां R and S can do a job in 8 and 12 days respectively R को लगते हैं 8 दिन S को लगते हैं 12 days इतना देर रखा है सवाल में भी तक है समझ आया if they work on alternate days with R beginning in how many days the work will be finished Oh Yes Yes Yeah रिए आर आत दिन में आठ देज यहाइड डेज आर आठ देन में पूरा काम कृत्म कर रहे है तो लड़े में 1 भाइंट अच्व काम करेगा और यह भी वन दे में 1 बाएंट 15 काम करेगी है है ना कि एव पूरा हो जाएगा यह पूच्छा है ठीक है अब देखना हम है एप कि दीन कोई होगा कामख़ता हम यह एक्जाम में कोश्यन और अब समझने आ आपको क्या करने हैं कैसी चुरू करेंगे कि आर един गां कि यह बयूरब है सवाल में तो आर ने पहले दिन वन बाइट काम कर दिया प्लस उसने वन बाई ट्वेल काम कर दिया नहीं है देखो मंडी शुरू को मंडी को आर काम कर रहें युस्या को यह सकाम कर रहें स्वेड़िश्टे के को दुबरा आम का आरviol का करेगा तो धस्रीकोभ फ्रसे एसे करते करते हैं उplaces एड़ करते रहोत जा और हमें वह वन बनाना एंड इस निने काम यह प्रिचने फोकर इसे करते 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 तोटल बन काम कितने दिनों में इन दोनों का LC में लेके देखो 1 by 4 बारा जाएगा 1 by 2 प्लस 1 by 3 बच गया 5 by 6 तो यह LC में लेके बन गया 5 by 24 इन दोनों का जब मैंने सम किया तो बना 5 by 24 को समझा रहे हैं अब ध्यान से देखना 5 by 24 को में कितनी बार एड करूं कि वह वन या वन से ग्रेट बड़ा हो जाए कि इसका रेसिप्रोकल कर दो कि नियाया समझ देखो मंडे को इसने इतना काम किया ट्यूजडे को इतना काम किया मैंसे कह दूं कि हमें एक वोल बिल्ट घरनी है और एक दिन तो एंट लगाने वाल आएगा और एक दिन सिमेंट लगाने वाल आएगा कुछ ठीक है कि दोनों वो अल्टरने डेज आएंगे उन दोनों के नड़ायों रखिया आपस में तो एक दिन एट लगाने वाला आया उसने वन एट काम कर दिया हम तो टूटल काम देखेंगे ने टूटल हमारा जो नेट काम है उसका कितना पार्ट उसने कर दिया ठीक है उसने वन एट काम कर दिया अब अगले दिन आया उसने वन ट्वेल्ट काम कर दिया हमारा तो हमारा टूटल काम कितना हो गया दो दिनों में इन दोनों को जो एड़ किया तो दो दिनों में हमारा टूटल काम 5 by 24 पार्ट हो गया ऐसी अगले द दो बारा 5 by 24 पार्ट हो जाएगा है और इन दो प्लस चार्थ दिनों में मिला कि हमारा इन दो लों गणे तो 10 by 24 पार्ट हो गया in 4 डेज 4 डेज में इतना काम हो गया समझे रहे हैं पूर डेज में इतना काम हो गया ऐसे ही इन फॉर फॉर का एक और इसे कॉंबिनेशन ने लिता मैं तो हमारा इतना काम हो जाता इट डेज में कर रहे हैं इसको कर देगे तो फॉर भाइगा वरक डण हो गया कि 5 by 6 वर्क हमारा डन हो गया कितने दिनों में आठ डेज में 5 by 6 वर्क आठ दिनों में ये डन हो गया हमारा समझा गया अब बच कितना गया 1 by 6 बच गया आयud कैंट अब यूम्हेर नियृर तो नोवे दिन प्रक बताओ कितना गाम फचेएगा वाहरा 9 दिन तक अब 29 चळ्वाट इन बाइएट इनका लेकर स्वालब करके बताओ कितना हो जाएगा यह आठ से करता है चौबिस साल एल्सीम आ गया तो चौबिस को जब सैसे करता चार पांच आप बीस तीन है सर अमारा 23 2021 इतना काम हो गया हैं एक वन अपवंविशोर्थ हमारा बचा वह अभी और यह तो वन बैंट वेल्व काम करते गए सो बेसिकली हमें आदा दिन ही लगेगा नाइन एंड हाफ देज लगेगा ओप्षिन है क्या कोई बस फिर खतम हो गया अधक समझाया है बिलकुल आसानी से हमने पहली दू दिन का देखा अच्छा इतना काम हो रहा है फिर चार दिन का देख लिया फिर आठ दिन का देख लिया आठ के बाद नो में दिन पर गए फिर बीवन बाइट्वंटीफूर्त कम बचिक था और यह वन बाइट्विल्थ कम कर रहे हैं तो दसमें दिन में इसको आदा ही दिन लगेगा काम करने के लिए ठीक है बिल्कुल बेसिक से कुछ भी ऐसे कुछ मुश्किल नहीं था आगे बताओ भाई 14th का B, 15th का B, Bombay 16th का B, Bombay 16th का B, Bombay, B for Delhi ठीक है ताकि B और दे में confusion नहीं हो 17th का A, 18th का A, 19th का A, 20th का C, 21st का B, Delhi 22, Delhi 20, 23 23, 23, 23 गया के लकटा, C यार ऐसे तो सवाल करवाए थे, if two pipes operate simultaneously, a tank will be full in 12R और चलो अभी तक सवाल में मिरे को इतना समझ आए, दो पाइप दे रखी हैं और वेल आर में full tank हो जाएंगा जोनों पाइप सेम टाइम अगर operate कर रही हो, if one pipe takes 10 or less than the other, how much time the other take to fill the tank? कोई formula था क्या? देखो, एक pipe A है, एक pipe B है, ठीक है, और देखे रखा है, one pipe take 10 or less than the other, B को अगर XR लगते हैं, A को X-10R लगेंगे tank को full करने में, अब इन दोनों को simultaneously चला दिया और 12 वार में ये बर गया, तो कोई formula था क्या? A भरता है XR में, B भरता है X-10R में, दोनों को सेम टाइम पे चला दिया, तो क्या formula था? T1 इंटू T2 अपान T1 प्लस T2 इकवल्स टू 12, हो गया, इसमें X को 30 पुट करेंगे देखना, 30 से आ रहेगा, 30 इंटू 20, 30 प्लस 20 फिफ्टी, और 5 चौक, 3 चौक 12, हाँ, X के value 30 सही तो है, अंसर, इसको solve कर ले न, X के value 30 आजाएगी, अब ये एक विशन में solve नहीं कर रहा, कुछ नहीं यारे, ये quantitative बनेगी, इसके दो root निकलेंगे, एक 30 आएगा, एक और कुछ आएगा, एक 4 आएगा, ये quantitative बनेगे न, तो X के दो value आएगे, 4 और 34 हो नहीं सकता, क्योंकि X 4 होगा, तो A के value negative आगी, समझा रहे, X 4 होगा, तो A के value negative आगी, जो की possible नहीं है, negative time में कैसे बर देगा वो, अब next बताओ भई, 24 का, 24 का, Bombay 25 का, Bombay 26 का, चंदेगर, 27 का, Bombay 28 का, 29 का, 30 का, 31, 32, C, 32 का है C, ठीक है इससे कर ले न, ये बता देगे, ये पढ़ा, 32 नहीं होगा है, 32 नहीं होगा है, 32 का होगा, A thief steals a car at 2.30 p.m. and drives it at 60 km per hour, at 3 p.m. the owner sets off in another car at 75 km per hour, what will the owner take in the thief? अरे यार, देखो, सवाल में कुछ नहीं है, क्या कह रहा है, एक चोर है, और चोर, देख, चोर, कार को, धाई बजे, बिल्कुल दो पैर में, दो पैर के समय में, जब गर्मी में सब सो रहे थे, तो चोर आया, और कार को चुरा ले गया, और वो थात ओड़ा सा डर पोक चोर, तो वो 60 km पर आरके, स्पीड सी चला रहा है, चला रहा है, कार को मज़े में, लेके गया है, चोरी करके, लेकिन कार को चला रहा है, अपने मज़े में है, ठीक है, अब आगे तीन बज़े जाग आई भई उनर को, तीन बज़े उनर को जाग आई, यह सुचा रहे है, गाड़ी तो गई मेरी, और फिर इसने से दूर से देख लिए, ओ, वो रही, सिधा-सिधा रूट था, इसने दूर से देख लिया, कि हाँ जा रहे है, तो फिर वो अपनी दूसरी गाड़ी में बैठा, और 75 किलोमेटर पर आरगे स्पेड़ से निकल लिया, अब सबसे पहले जो सवाल को यह समझू, कि यह कम स्पेड से चल रहे है, जावेज चल रहे है, तो कभी ना कभी तो यह सो ओटिक करें लियेगा, ठीक है, बट आधे गंटे का उसको एक्स्ट्रा कुछ तो मिला है उसको, आधे गंटे में उसने कुछ तो किया है, आधे गंटे में उसने किया क्या है, उसने गाड़ी बगाई है, उसने डिस्टेंस ट्रेवल किया आधे गंटे में कुछ, कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया है साट जो रहे हैं एक अर में साट किलोमेटर करता आदे गंटे में 30 किलोमेटर तो तीस किलोमेटर तो उसने डिस्टेंस ट्रेवल कर लिया इसने चोर ने प्लस अब मानलो की X टाइम के बाद उसको पकड़ लेता है बाद में अपन जो कितने बज़े वो तो अपन निकाल लेंगे पहले टाइम तो निकाल लेंगे तो 30 किलोमेटर के बाद इस टाइम कितने बज़े इस टाइम तीन बज़े अब तीन बज़े के बाद X टाइम में चोर ने इतना डिस्टेंस रेवल कर लिया इस टीन टू वन अपन तू यह सिस्टी क्या दा 60 किलोमेटर पर आर की स्पीड चल रही थी वन अपन टू क्या है आधा घंटा क्योंकि वो आर में दे रख था है उसके तो मेटर पर सेकंड में करे लिए कंड अवर्ट में कैसे करेंगा बता अब बड़ी बड़ी से चोटी चोटी में जाना आए तो चोटे नंबर से मल्टिप्लाई हो जाएगा अब आधे गंटे में यह इतना समझ आई है अब आदे गंटे में उसने तीस क्लमेटर कवर कर लिया करें यह तो चलेगा आधे गंटे उसके बाद x एक्स मिंटब के पकड़ लिया हम यह मान रहे एक सिंट प्लस एक्स का कर लिए क्लिया इसने थीस दिंट्नस कर लिसे किया हुआस तो यहां पे है चौर मैं चौर हूं यहां पे फिर है ओनर ठीक है तीन बज़े का समय दे रखा है तीन बज़े यह सिनर्यू है तो अब यह भी चलेगा 75 से और यह चली रहा है 60 से और इंद्गनों के बीच का डिस्टंस दे रखा है यह 30 तो एक कब किस पॉइंट पर जाके य किस पॉइंट पर जाके होगा यह निकालना है बस यह सी थिस एक्वेशन बने की बैसिकली 15 एक्स यह उससाइट जागे मैनस हो जाएगा 15 एक्स की वेल्यू आगी टू आर्स तो तीन बज़े के बाद दू घंटे में उसको वो पकड़ पाएगा दो गंटे में देख लो भ कि तीन थ्री पीम में दो घंटे करेंगे तो कितने बज़े होंगे पांस बज़े होंगे सी ठीट थर्टी थ्री कि अब देखो यह एक और चीज से भी हो जाएगा कि अब चूर के पॉस्पेक्टिव से सोचो कि हम यहां पर बैठ चोर यहां पर आए वह ओनर पीछे अब चूर ओनर को देख रहा है अब हमने फ्रेम उफ रेफरेंस हमारा चूर को ले लिया अगर तो रिलेटिव स्पीड से कितनी स्पीड से आ रहे है वो वह 15 की स्पीड से आ रहे है कि 75 माइनस 60 कि स्पीड से मैं जा रहा हूं वह मेरी तरफ 15 की स्पीड से आ रहा है और उसकी और मेरे बीच में डिस्टेंस कितना है 30 किलो मेटर का तो 15 कि स्पीड से 30 किलो मेटर दो घंटे में रहे हो जाएगा सिद्धा सब्रेल अन्सवर आज़ता है विसिकली क्या हमने व ठीक है आल लास में है ही है 15 x equals to 30 और महां से टू आर्स आगे अंसवर चलो भाई 33 34 बोंबे 35 क्या लकटा हो 35 देखते हैं वहां भी सक्षी निवा 35 35 36 38 39 थीग देखते हैं 35 थीफ दाम रहा हम अ प्लें ट्रेवल्स 2500 किलो मेटर 1200 किलो मेटर and 500 किलो मेटर at the rate of 500 किलो मेटर 400 किलो मेटर और 250 किलो मेटर पर रर्स पेटिवली average speed is भाई ये नहीं बता रहा मैं total distance upon total time वो ये average speed यार देखो क्या दे रखा है मेरे को इतना पता है average speed equals to average speed equals to total distance upon total time taken अब डिस्टेंस देख लेते हैं कितना कितना इसमें कोश्चिन में distance कितना कितना दिया हुआ है पच्छी सो बारा सो और पांसो अब ये प्नस माइनस तो हो जाने चीए यार total distance upon total time कितना है time तो दे रहे निकापर speed दे रखी है sir और आपने सबसे पहला फॉर्मल में लेक्वाए था distance equals to speed into time तो time क्या हो जाएगा distance upon speed distance यहां पर पहले का time कितना होगा पच्छी सो अपॉन speed कितनी थी speed बताते जाओ मेरेको सवाल पड़ो speed है यहार बोलो भाई पोजिच्छन 500 सेकेंड है 1200 पॉर अंडर्ड प्लस 500 पॉर अपॉन सारी देखना यह डबल जेरो उपर से सब में 100 कॉमल ले लिता निच्छे भी 100 कॉमल ले लिता तो यह सारा कुछ कट जाता समझा गया ठीक है सर्फ यह तो समझा गया सर्फ इसके आगे कल्कॉलीशन बता दो इसके आगे क्या होगा बारा और पांट सत्तरा सत्त्रा प्लस पच्छेस एड़ कर भी पच्छेस में सत्राइड करो 42 तो उपर तो आगे 42 निच्छे निच्छे आरे पहले काट लो ना फिरेल सीविल लें लिए पांच एकम यह तो आगे 1 बाई 50 यह आगे 3 बाई 100 चारतिये बारा 3 बाई 100 आगे और यह 1 बाई 20 आगे तो निच्छी के बच्छे 1 बाई 20, 3 बाई 100 और 1 बाई 50 तो 20, 100 ओर 50 का लसीम 20, 100 ओर 50 का लसीम 100 हो जाएगा सर तो यहाँ पर आजाएगा 5 प्लस 3 प्लस 2 और यह अंडर्ड उपर चला जाएगा पाइफ प्लस थ्री प्लस टू कैलकुलेटिशन नहीं कर रहा है पांच तेन आट और तो दस दस से दस कट गया और 420 अमारा अंच्वर आगया कि इतना इजी था यार यह तो यह डाउट नहीं हो ना चीए भई है यह यह बेसिक एकलीशन ही तरू कुछ भी नहीं था इसमें तो ऐसे नहीं है रहें इसमें क्या रहाएगा एक्साम में यह थोटी पुले का सब्संदेशन मैंने डीवी कर दिया मैंने सीवी कर दिया सर जो व्हिए देखी जाएगी जाहेगे जैम आता दी नहीं होते हैं इसमें, दू option तो इसमें correct है नहीं न, तो बस फर, चलो, 35th का, C, 36th, C, 37th, 36th का C, यह देख ले न, 37th का D, 38th का B, 39th का B, B, Bombay, 40th का है, A, 39th, 40th का B, चलो, करते हैं, 39th भी डाउट, एंड, 40th भी है, 39th में कुश्चिन दे रखा है, पुश्चिन नमर 39th पड़ो, A train, 110 meter long, is moving at, 132 kilometer per hour, how long will it take to cross a platform, 165 meter long, इसमें के doubt है, देखो, 132 kilometer per hour है, इसको पहले तो meter per second में कर लो, क्यों सर, क्योंकि, इसमें दे क्या रखा है, इसमें दे रखा है, इसमें दे रखा है कि ये ट्रेन है, और ट्रेन की इसने, लेंद दे दी, 110 meter, ये भी meter में दे दिया, अब ये train ऐसे चल रही है, और यहाँ पे एक platform है, platform कितना है, platform है, सर, platform है, 165 meter long, तो basically train का जब first point यहां से start होगा, तो कितना distance देवन करेगा, 150 meter तो ये करेगा, plus 110 meter ये भी तो करेगा, क्योंकि train पूरी platform को कब cross कर चुकि होगी, उस scenario में train हमें कुछ ऐसे दिख रही होगी, मालो ये train है, चीक है, मैं हूँ train, ये train ऐसे दिख रही होगा है, तो train ने distance कितना travel किया, इसके first किसी भी point को देख ले, train कार एक point continuation में same distance travel करेगा, ये एक दूसरे जुड़ा होगा है, तो इसका first point देख लेंगे, first point ने कितना distance travel किया, सर फॉस्ट ने एक सूपैसेट मेटर तो यहां पे cover कर दिया, सर और एक सो दस मेटर ये भी cover कर दिया, सर तभी train पूरी पार होगी है, तो distance travel is equal to 165 plus 110, 275 मेटर, speed दे रखिए है, 132 किलो मीटर पर आर, इसको मीटर पर सेकिंड में convert कर लेंगे, सर, ऐसी करते हैं, चीक है, अब total distance upon speed, time आजाएगा हमारा, time कितना आजाएगा, distance upon speed कितनी है, 132 into 5 into 18, इससे आजाएगा क्या, देखना, calculate करो, जैसी ही लिख जी है, calculate करके answer बताओ, चीक है, और कुछ, 3 से एक पर काटे के देखते हैं, 3 6 जा, और, अब 2 से और कट जाएगा, 2 3 जा, 22, और कुछ आ रहे गया, और तो कुछ नहीं कट रहा, 45 into 3 upon 22, कोई option है गया, कौन सा था, ये कुशिन नमबर कौन सा था, 39, काँ गया, 30, ये रहे परफिश्य रेमिल्ट्रण, करो, 45 into 3 करेंगे तो, अपॉन, सॉल्व करो, बता क्या है रहे, यार, 135 अपॉन में 22 करना है, दो से काट लेक बड़ तो, 211 और, 26, 26, 6, 6, नहीं, 6 तो नहीं आएगा, एक सुद्दस भाइ तीन, 132 इंटू पांच भाइ अठारा कि हमने, कही के लगोडिशन में कलते करते करते है, 132 इंटू पांच अपॉन अठारा, ठीक है, तो ये आगया हमारा, ये ही तो है, अरे 275 है भाई, ये, 275 में में 225 देख लिया है, 165 प्लस 1 में 10, 275, तो 275, तो basically हमारी एक्वेशन बन गी, एक्वेशन ये है, इक्वेशन ये है, इक्वेशन ये है, 275 इंटू 18 अपॉन 132 इंटू 5, ये स्वेशन गरो आपॉब, स्वेशन गरों होगा, ये 55 से कट गया, 63 जा और, 62 22, 11 2 जा, 11 5 जा, 55 जा पंदरा आपॉन दो, 7 पॉइंट, समझा गया बई, चीक है, नेक्स्ट, आगे बढ़ते हैं, सर इस चैनल पे, पूरी सीवेशन होगी, हाँ मेटा, पूरी प्रिवेशन ही हो रही है, सीवेशन का, बेसिकली हम, जेनरल टेस्ट वाला जो पार्ट है न, वो तो पूरा ही करेंगे, साथ कॉश्चिन हैंगे, उसमें, साथ में से 50 आपको अटेम्ट करने होते हैं, है न, प्लस 5 एंड माइनस 1 के मार्किंग स्कीम रहती हैं, तो ये तो हम सारा करी रहे हैं, उसके बाद हम मैथेमेटिक्स का जो सेक्शन है, सर्फ पूर मैथ्स जो होगी, अप्लाइड मैथ्स नहीं, सर्फ मैथ्स के बाद कर रहा हूँ, वो वाला सारा सेक्शन हम कवर कर रहे हैं, ठीक है, और आपको अगर कॉंटेंट भी चीए, इसका जो हम शीट अभी डिसक्स कर रहे हैं, वो शीट भी चाहिए आपको, तो आप टेलिग्राम पे जुड़ जोड़ जाए, निच्छी लिंक दिया होगा, टेलिग्राम का, है ना, वहाँ पे आप मैसेज कर दें, आपको शीट वगएर यह सब में प्रोवाइड करतेंगे, चीक है, क्या, हाँ, ओफलाइन भी हम चल रहे हैं, ओफलाइन शेंटर है हमारा शालिमार भाग में, और एड्रेस है, BK1, BK1 ब्लॉक, और 58th नमबर श्यॉप है, A P Classes, यह हमारा श्यालिमार भाग डेली में है, जिसका पिन कोड होगा, डबल बन, डबल जिरो, डबल लेट, ठीक है, देश और श्यालिमार भाग, श्यालिमार भाग, तो यहाँ पे हम ऑफलाइन भी पढ़ा रहे हैं, अब यह मारे पास बच्चे बैठी हूँ, यह ओफलाइन में, अगर आपको ओफलाइन जोईन करने तो बेटा ओफलाइन आ जाना, ठीक है, लेकिन जिसी भी पढ़ो, तयारी स्टाट कर दो, लेट चल रहे हो आप, यह ना, लेट चल रहे हो आप, क्योंकि एग्जम एक महिना भी नहीं बचया अभी तो, देखा जाए तो, 21st मेह को तो है एग्जम, लगब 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 ही कि महिना मारे पास, 15 तक हम स्लेबस कम्प्लीट कर देना है, यह ना, छीक है, फटाफट करो भई लेट चल रहे हैं आजाम थोड़ा सा, 40th question हो गया, 40th का A, 41 का D, 42 का Bombay, 43 का Calcutta C, 44 का D Delhi, 45 का D Delhi, 46 का B Bombay, 47 का A, आता नहीं है, हुआ यह नहीं है, क्या रहा है, यह नहीं है, अंस्वार लिख लो, स्वालू कर लेना, कल डाउट अपन डिस्कस कर लेंगे, ठीक है, 47 A, ज्यादा नहीं हुआ यह, यह 50 कुशिन ज्यादा नहीं है, तो फिर कोई बात लेना, 47 A, 48 B Bombay, 49 A आगरा, 50 त का A आगरा, 51 त का A आगरा, 52 का C Calcutta, 52 का C, Calcutta, चलो भाई, हमारा, इतना तो हो गया भी, थेंक्यू सर, कर दिया, स्टार्ट, अच्छ, ठीक है, नाइस बैटा, प्रिबरेशन सुरू कर दो, अभी लेट चल रहे हैं, है न, चलो भाई, आज हम टॉपिक बढ़ने वाले हैं, Simple and Compound Interest, बहुत है सिम्बल सा टॉपिक है, लेकिन सवाल रंते हैं, एक या दो कोईशन इससे बन जाते हैं, और यह हमने छोटी कक्षाओं में पढ़ा भी हुआ है, और उसे टेप की कोईशन आएंगे, और कक्षा के दोरान हम फोन नहीं चलाएंगे, ठीक है, ऐसे गची अलोह कुछ पते हैंगे, सिम्पल इंट्रेस्त क्या होता है, या फिर जिसको लोकल डेशी ऐसे जैसे लोक पुछते हैं कि मार्केट में क्या गधर चल रहे है चल रहा रहे है। तो वो कुछ यूज घ़ते हैं वोDamıs निचे करते हैं और मार्केट जो तो हिंदी वासाँमें आममारे लूपल लेंगर्ज में जो बज्यार मीं अंप्ति है कि दो रुपे से्ठड़ गवल कि सब्सक्रत मैं अधा बाधारिण व्लुपीज यह कि दूर्यूपे सेड़ पेस चल रहे हैं यह फिर डेज रुपेस सेक्ड़ हे Ground कि 75 बाइट समय में संभ मेरा जाया जैगा संभ वाल्झ Cos bạn This Time जेनर्ली इसके डिली लैट में विए प Atari योट किंव वो ऐसे जर्णीब पूछते ना तो ऐसे होता है कि एक बार देलिल इसका यूज ऐसे होता है कि मार्केट में यह होता है कि किसी से हम पैसे उधार लेने जाते हैं तब इसका मीनिंग क्या है दू रूपे से एक ड़ा का यह टू रूपीज पर हंडर्ड रूपीज हर महीने और एवरी हंडर्ड रूपी यू बोरोड यू हैव टू पे अइंट्रेस्ट ऑफ टू रूपीज समझ जा रहे है कि मैंने आपको आप कह रहे हो कि सर मेरे को है ना पैसे काईश की जरूरत है और मेरं रूपेज दे थो तो मैं आपको 1000 रूपए दिए कितनी 1,000 मैंने अपको दिये छी जाहिए जब मैं क्या रहा हूं कि दो रूपए सेकेटर का ब्यास देना पड़ेगा आपको तो इसका मतलब समझना आप मेरे को तीन महीने बाद यह वापिस कर रहे हो पैसे कि थ्री मंद्स के बाद कि तो पर रूपी आपको दुरम देने दें इअडर अपने ली कितने में से थाउजजंड तो आपको देने कितने है थाउजजंड अपोन अंडरेड पिस रूपए पर मन्त देने हैं कि तो बीस रूपए पहले महीने बीस रूपए अगले महीने इस से अगले महीने तो आपको तीन महीने बाद मेरे को हजार तो देने ही होंगे वापिस वो था आपने वेट से लिये थे प्लस 60 रुपीज ओर देने होंगे और ये 60 रुपीज इस केस में हो गया ब्याज या इंट्रस्ट और हमने चुट केल्कुलेट किया वो था सिंपल इंट्रस्ट ये हमारा था सिंपल इंट्रस्ट क्यों क्योंकि पहले महीने के बाद आपको देने थी 1000 प्लस 20 120 रुपीज अब नेक्स्ट मेंथ मैंने 20 रुपीज का इंट्रस्ट जोड़ है और प्रिंसिपल अमाउंट 1000 ही रखी है मैंने उसको 120 नहीं दिया जिसको दिस सी भासन में बोलते हैं ब्याज पर ब्याज मार्केट में ऐसे जाते हैं न तो वह कहते हैं कि ब्याज पर भी ब्याज लगेगा भई तो उसका ब्याज पर ब्याज लगने का मतलब है कमपाउंड इंट्रस्ट समझा रहे कि उसको बोलते हैं कंपाउंड इंट्रेस्ट चलो कि यह तो आगया वह समझ जो भी था कि अब सिंपल इंट्रेस्ट का फोर्मला क्या होता है जो मैरे मैं अब अमने तिर कोई समझा गया मार्केट में उस तीज का मतलब क्या होता है अब अगर एक लाग रुपे लिए किसी से एक रुपे सेकड़ा पर तो यह ली मंतली वन परसेंट का इंटरस्ट देना होगा तो कि देट रुपे से एकड़ा लिए तो मंदली 1.55 रुपे जिरणों गया मिर्ली एटीन परसेंट का भ्याज होगया दो रुपय से एक डालिए तो yearly 24% का इंटरस्ट देना होता है वापिस दो रुपय से एक डाब बहुत हो जापता है 24% वापिस देना सोचके देखो चार साल में सिंपल इंटरस्ट में पैसा डबल हो गया है ना सो इसको मैट्स में अब जो मारे कोश्चन होते है उसमें निकलते कैसे है उसमें एक चीज होते है बहुत प्रिंसिपल यह आएगा क्या प्रिंसिपल यह यह आएगा कुंसा प्रिंसिपल आएगा बता निचे वाले कुंसा प्रिंसिपल होता है हमारे स्कूल का प्रिंसिपल प्रदामनाचार्य जी जुए अरग जो प्रिंसिपल क्या हथता है थे जो नहीं द्रूपिज देगए जब छो आपने मुझे से के थे वो थी क्रेंसिपल अमाउंट उस फ्रिंसिपल बेस मानते हुए उस पांडरिष्क लिएट होता है प्रिंसिपल अमाउंट को जिसे प्रोफिट पर्सेंटेज सब्सक्राइब क्वेश्च के सब्सक्राइब करने के लिए ऐसे ही रिंट्रेस्ट को क्ल्कुलेट करने के लिए जो बेस होगा हमारा इसके उपर इंट्रेस्ट होता है चलो सर यह बाकी चीजें आप कर लोगे तो यह होते हैं तो यह उत्य फ्र प्रिंसिपल और एकर सिर्फ रेट ओफ इंट्रेस्ट दिया जाए तो जनरली compounded annually माना जाता है compounded भी नहीं सर्फ annually माना जाएगा कि वो annually दिया हो है until unless specify किया गया हो कि हम यह interest rate मंत लिए लगा रहे हैं या six months के लिए लगा रहे हैं या quarterly लिए लगा रहे हैं समझा क्या principle into rate of interest into time और rate of interest होगा percentage में तो upon hundred यह हमारा formula हो जाता है simple interest था ठीक है या भी पी है प्रिंसिपल आर है rate in percentage टी है time upon hundred अब यह देखो भाई what shall be the interest to be paid on principle of rupees is 14,000 borrowed at a rate of 15% for a period of three years and six months निकालो time आपको देदिया तीन साल छे महीने rate of interest देदिया 15% principle आपको देदिया simple interest निकालना है formula में पूट करो निकालो फटा फट सौल करो time मत लगाओ calculation करने हैं चोटी सी में बादेदिया य। करो राम? करो वो आपको दाना है हमादस्वकोल तीन साल भाद थो with the प्रहणतकta r‍ड प्रहणतवकोशन निक training राम? पताओ पताओ क्या हो अंसवर कर दिया स्ट अप्ट अल्रीड डियू में हो लेकिन मैं मैं पटना चाहते हूं अब अंशर तुम बताओ अंसवर क्या मेरे को क्या पता अंसवर क्यों एट एट कि यह चोदा जार तो पुरे पैसे लिए हैं कि उनका इतना बड़ा कैसे हो गया है कि क्यों लिख दिया कि त्री एंड हाफ यह रहे हैं त्रीपंट फइफ यह अरे मंस में लिख देगा तो यह रेट ऑफ इंटरेस्ट तो एन्वली दिया हुए ना प्रिंसिपल एसर चोदा जार रुपे अब तुन्हें मंस में कर दिया ना वह भी करेंगे अपन देखना रेट एसर फिफ्टीन परसेंट टाइम एसर थ्री पॉइंट फाइप यह अब तुन्हें यहां से कर देगा यहां से कर देगे की बात है अपन अंडर्ड बस हो गया शे दोनी बारा शे सते ब्यालेस यह 3.5 ही है इंफेक्ट सेवन बै टू है ना दो जिरो से दो जिरो कटेगे इसको काट देगा यह आगा सेवंटी पंद्रा सत्ते एक सो पांच एक सो पांच एंटो सब्तर गड़ों यह बच गया हमारा सेवन थ्री पाइफ जीरो रुपीज यह बेसिक केल्कुलीशन कर रही हो तो फिर वही बात नहीं बनेंगे अपनी केल्कुलीशन सी है ठीक करो अब सिंपल इंट्रेस्ट मेरे समझा गया सर अब उसी एक्जाम्पल में कंपांड इंट्रेस्ट होता है ब्याज पर ब्याज लगना अधिक है जो मैं कहूं इंट्रेस्ट पर भी और इंट्रेस्ट लगेगा और जो बैंक लोन देता है वो हमेश्या compound interest पर ही calculate करना होगा अंटिल और अंलेस specified हो simple interest पा कर लोगे ठीक है तो कैसे करेंगे compound interest के से होता है अब मैंने 1000 रुपए दिये थे साक्षी को तीन महीने के लिए दिये थे तीन महीने का time period था ठीक है और interest मैंने के दिये कि यार 2 रुपए से कड़ा लगेगा मतला फुर पर 100 रुपीज यू एफ टू पे मी तू रुपीज इंट्रेस्ट अब यह पहले तो मैं सिंपल इंट्रेस्ट पर दिये थे अब मैं कहा जूंँ भई ब्याज पर ब्याज लगेगा देख ले न तो आप ठीक है सब इसका मतलब मैंने compound इंट्रेस्ट पर पैसे दिया है कि ब्याज पर ब्याज लगे मंतली कि यह मंतली दिया हुए ठीक है अब एक महीने बाद क्या सिनर्य होगा हजार रुपए तो शाक्षी को जो मैंने दिये थे वो देगी शाक्षी प्लस इस पे बीस परसेंट लग ना इस पर रहा हूं इस पे दो परसेंट दो रुपे फॉर हंडर्ड इस पे दो परसेंट का ब्याज और रगेगा एक मन्त में तो एक मन्त के बाद क्या सिच्वेशन होई है आफ्टर वन मन क्या सिच्वेशन होई थाउजन प्लस पॉर है एवरी अंडर्ड रुपी सी आफ्टो पे में टू रुपी तो फिर थाउजन के लिए कितना पे करना होगा है इतने तो इंडर्ड ट्वंटी सो बेसिकली वन मन्त के बाद इसको मेरेको इतना रुपए पे गरने है अब जो नेक्स्ट मन्त का ब्याज होगा ना क्यलकुलेट वो इसके उपर क्यलकुलेट होगा ना कि इसके उपर है ना सी ओस मी थाउजन रुपेज एट स्टार्टिंग आफ्टर वन मन्त सी ओ मी थाउजन और ट्वंटी रुपी है ना एक महीने बाद आपको इतने पैसे मेरे को देने थे वापस आपने दिये नहीं तो अगले महीने का जो ब्याज क्यलकुलेट होगा वो इस समांट पर क्यलकुलेट होगा समझ आ रहे हैं अगले महिने का ब्याज इस समांट पर कलकुलेट होगा 1000 पर कलकुलेट नहीं होगा अब next month after two month आपको एक महिने के बाद तो 1020 दे नहीं थे plus 2 रुपे सेगडा के हिसाब से 2 रुपी per 100 रुपी you have to pay interest on principle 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 इस अब मेरे को आपको इतने पैसे दिनने होंगे इतने रुपे वापेस देने होंगे यह हो गया कि 20.4 पर इसको एड़ करेंगे तो 1040.4 समझ आ गया तो यह होता है compound interest ऐसे तीन महिने बाद तीन महिने बाद आपको इस प्लस 20 प्लस 2 परसेंट ऑफ दिस है ना तीन महिने बाद आपको इतने रुपे देने होंगे वापेस अब इसको calculate कैसे करें सर इसका formula और बता दो एक आसान सा इसका formula क्या होगा एक आसान सा formula इसका एक आसान formula बता दें हैं आपको यह देखने मैंने क्या किया है यह क्या था यह था सर मेरा principle P प्लस ये क्या था सर ये था मेरा आर ये क्या था सर ये वापिस मेरा पी था और और सर इसके सिवाई तो कुछ थाई नहीं सर है न इसके सिवाई टाइम भी है न ये आर इंटू टी भी तो है एक महिने का तो यह formula बन जाएगा P into 1 plus R by 100 घ्यान से देखो यह kisses का formula है देखना amount जो होगी न वो बन जाएगी principle into 1 plus R by 100 raise to power T सर यह formula हमने पहले कहीं पढ़ा हुआ है अर्सा नहीं अभी दो दिन पहले ही बढ़ा है बैटा अर्सा नहीं हुआ है देखना ध्यान से देखना cost price यह अगर selling price किसके इकवल होती थी कॉस्ट प्राइज इंटू वन प्लस प्रॉफिट परसेंट वन प्लस प्रॉफिट परसेंट अपॉन अंडर्ड यह तो होती थी है ना है बेसिकली इसका मतलब क्या होता था प्लस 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 प्रसेंट का प्रॉफिट किया था हमाद़नों 10 परसेंट प्रॉफिट कर दिया मैंने लाइंत जस प्रॉफिट किया थो प्लस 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 प्राइज इंटू टैन वाई हंडर्ड या फिर इसको और आसान भास्चा में देखने के लिए अगर मैंने किसी चीज़ पर 10% का प्रॉफिट किया तो हम कैसे रिखेते थे कि एक सीपी का 10% का अमने प्रॉफिट किया तो हमने 110 परसेंट का रिटन कमाया अब अब ऐसे ही कि जो हमारी नेट प्रिंस जो प्रिंसिपल हमने डिपॉजेट किया बैंक में मालनों हमने पैसे अपने डिपॉजेट के और बैंक कह रहे है कि मैं कुछ 10% का इंबल इंटरस रेट दूँगा जैनरली अभी साड़ी 6-7 परसेंट का चलर रहे मारे केट में जो बैंक में पैसे जमा करवाते हैं उस पर 6-6-7 परसेंट का में इंटरेस्ट मिल जाबता है पूरे साल का एफ डिवागरे जो करवाते हैं तो जो हमारी अमांट बन जाती है ने एक साल बाद वो 7 परसेंट बढ़ गई तो बीसिकली वह 107 वाई 100 बन गी जो हमने प्रिंसिपल दिपोजेट के था एक साल बाद समझाया है अब दो साल बाद यह हमारी न्यू प्रिंसिपल बन गया और इस पे एक सो साथ भाई हंडर्ड मिलेगा हमें यह तो मारी दो साल बाद अगर हमें लोन दे बैंक में हमने पैसे डिपोजेट करवा दिये तो बैंक हमें उस पर एक इंटरस देता है वेटा करते हैं बैंक में पैसे जमा करवाई बैंक में उसके बदले रिटरन देगा और बैंक उनी पैसों को लोगों को कि बारा परसेंट से ज्यादा में मानों ग्रेटर दें ट्वेल परसेंट में बैंक लोन दे रहे हैं तो यह प्रिंसिपल वन गेंगे एक साल की बात मिलेगा एक साथ परसेंट अमें वापिस मिलेगा सैबन परसेंट होके मिलेगा लिए यह यहां से आया नहीं याद रहेगा अब अगर कह देंग सवाल में पूछले 15 परसेंट का इंट्रेस्ट कंपाउंड से साल के लिए निकालो तो सरसेद्ध से करतेंगे पींटू 15 परसेंट का एक सो 15 पर पोन अंडरेड अच्छा तीन साल का निकालने है तो टी यहां पर पावर टी की जगए तीन आ जाएगा इजीली हो गया साथ हमारा सवाल सॉल अब यहीं देखो इसी लोजिक से सुचो कि मैं गया दो यार कंपाउंड इंट्रेस्ट लगेगा इंट्रेस्ट लगे गई लेकिन पहले सा ब्यास रहेगा 10 परसएंट अगले साल रहे गाटि दूसरी साल 12 परसंट तो नया प्रिशिपल यह औगया सकत देखें जद ती सरी साल कुछ और इंट्रेस्ट लगेगा अगर यह इंट्रेस्ट सेम होता तो मैंने यह भी सिखा दिया साथ में कि इंट्रेस्ट अगर डिपरेंट दे देगा तो डिरेक्ट ऐसे लिख लेंगे ऐसी सेलिंग प्राइस जब भी निखान नीओ तो फटाफट कोस्ट प्राइस इंटू कितने प्रॉफिट कमा रहे हैं वो निकल लिख लेंगे समझागे हो जाएंगे हां भई मानस थीग है तो ब अ प्रिंसिपल माइनस कर देगे कि मैंने बैंक में एक लाघ रुपए डिपोजेट किया एक साल बात बैंक ने मिरको एक लाघ दस हजार दिए वो निकला यहां पर जो हुआ है यह मारी आमांट देना कि बैंको कितने पैस 96 डिया एक लाग 10 रुपए बापिस दिए तो बैंक ने ब्याज कितना दिए बस 1000 येद इक लाग दसलार माहिनस एक लाग रुपए समझा गए बई टोह हुआ कि सी कि चलो नो चलू चको सब्सक्राइब कितना था तो अमाउंट में से प्रिंसिपल माइनस कर देंगे ठीक है कि निकालो कि वर्ट चैल भी अमाउंट अफ सम अमाउंट पॉरा सम अफ रूपीज थाउजन एट टेन पर संट पर एंडम फॉर थी यह एक यह भी ध्यान रखना वहीं पुछा गया है यहां पर कि सर अगर यह एनवली ना दिया हो कुछ और दिया हो तो टाइम पिरेड उसी साब से चेंज हो जाएगा कि समझा रहे हैं कि यह इस लॉजिक से कर रहे ना फटा फटा जाएगा आपका इस लॉजिक से कर ले ना यहां पर टाइम टूटी हो जाता है सिंपल सा ऐसे कुछ होता है वह सब हो जाएगा आपसे सवाल आएगा ना सवाल में करेंगे तब ही समझागों आपे बैट्टे समझाएगा अब इतर गो रेटना बढ़ेगा वीचीज इसको स्वाल गरवाई अंसोर वता मेरे को फट आफट ऐसे मानलोगी पेपर कर रही हो अब सीवीटी गा एक मिनिट में सवाल स्वाल गरने एक मिनिट में अंसोर बताओ साथ सेक्डिश उपर का समयन ना में दूंगा और ना आपको लगना चीए साथ सेक्डिश बताओ प्रिंचिपल इंटू 10 पर सेंट ए तो 1 प्लस 10 पाइ अंडड गरेंगे तो 110 पाइ की पावर बस अब यह जीरू से जीरू कटियां 10 रेस्टों पावर 3 कितना होगा 10 की पावर 3 1000 तो 10 की पावर 3 से 1000 कटिया तो बिसिकलिए 11 की पावर 3 आगया मारा अंस्वर अमांट कितने होगी 11 की पावर 3 121 इंटू 11 करो अरे यार क्या था प्रिंसिपल इंटू 1 प्रिंसिपल इंटू 1 प्रिंसिपल था हजार 1 प्लस तो 100 प्लस 10 110 नहीं तो हो गया चलो क्यों गरने लग गया था गलती गरना पाप है पाप की कोई माफी नहीं होगी एक्जाम में पाप की सजा मिलेगी से दिसी माइनस वन मार्क यह माइनस वन मत देखना इसको यह माइनस सिक्स होता है एक्चुल में क्योंकि यहां पर प्लस फाइब सिक्योर कर सकते थे वह भी आपने खो दिये याद रखने इस बात को अग्ला सवाब अब देखो यह दो तेन नोट्स हैं यह आपको याद रखने हैं यह क्या है इफ दू वूर्ड इंट्रेस्ट इस गिवन एंड नथिंग एल्स स्पेसिफाइड दा इंट्रेस्ट इस कंसीड़ेद एज सिंपल इंट्रेस्ट अगर एक सवाल में सिर्फ और सिर्फ इंट्रेस्ट दे दिया कि 10% के इंट्रेस्ट पे इतना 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 कुछ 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 तीन साल गे लिए पैसे दिए सड़े तीन साल गे लिए जो भी किया सिर्फ इंट्रस्ट मेंचनन हो और फुछ मेंचन नहीं हो तो हमेशा simple interest इसको देंगे बट सिर्फ interest मैंचन ओ और वो интерес बेंक दे रहा हो और nothing is specified तो it is always compound interest याद रहेगा क्या यह मैंने बता भी दिया थे और population growth is always taken on compound basis ऐसे population growth हो जाए कि population हार साल 5% बढ़ रही है तो compounded बढ़ रही है ना समाझ आ रहे है population growth generally bacteria के किसमें सवाल दिया जाते है real life example होते हैं यह हम science में अपने जेए डिये टाइम में या फिर एंब भी करते हैं जो जब सौल घरते हैं तो जनली यहासा होते है कि एक बैक्टिरिया है वह एक से डबल हो रहे हैं कि पांच मिनेट में यहिए मुननों कि एक मिनेट में 10 सेकंड में ल५्र सेकंड में यह बेक्टीरिया डबल हो riff कि तो दर्श मिनट बाद बैक्टीरिय जेएंगे अगसा कुछ करिके कि तो हम स्कूर। अब्धें नोट हो ow है धुअब दुए बीस बाद यह चाहरे दो के डबन होगे न चार यह सेगिंड़ बाद चार के डबल आठ है कि अ म्पाउंड इंट्रेस्टेन न यह बहुत यह भूर दिखने रहा है वैसे अभी związ इशroples से कानिये मैं सब्सक्राइब अपसुना अपर हूं वो काने थी कि एक बार एक राजा के दर्बार में एक साधू आता है और राजा को बड़ा घमंड था अपनी दोलत पर अपनी चोअगरत पर कि ए सब मैं मेरे पास है ना उसको बहुत गमंड था तो वो कुछ सवाल पुछते हैं साधू से और साधू बहुत विनम्र तरीके से कामली बहुत पेशिंस के साथ उसका अंस्वार दे रहता है राजा खुश हो जाते हैं और खुश हो के ऐसे चोड़े में से इंकार में बोल देते हैं कि बता तेरे आफीत है मेरे पास तू बोल तेरे को क्या चाहिकर हो कि तो वो तब सत्वन क्यों जिल रहे होते हैं है ना क्यों कि दौन दे दो कुछ बस को कहे रहे हैं कि बस इतना सगर्दू हूँ की जो चेस का मार्ब बॉर्ड है उसके से होल में से चेस्ट का बोर्ड बना हो था बड़ा सा तो यह एट बाइट का होते हैं बैसिकली उसमें 64 ही हो जाते हैं समझ लेना आग गए एट बाइट का हो जाते तो बैसिकली 64 हो जाते हैं तो कहता है आप ऐसा करो बस पहले में दो की पावर एक गयों के दाने रख दो दूसरे में दो की पावर दो गयों के दाने रख दो तीसरे में दो की पावर तीन गयों के दाने रख दो ऐसे करते करते हैं लास्ट में दो की पावर 64 गयों के दाने रख दो बस बोला बस पूरी दुनिया में इतने क्यों के दाने नहीं होंगे सिर्फ टू को वन से लेके 64 तक ही गर पे जाके देखना टू की पावर 64 गूगल से करके देखना कितना बड़ा नंबर आएगा और यह एड़ भी होंगे सभी आप सर्फ एक लोगता है यह वाला नंबर ही देखने कितना बड़ा बनेगा है ना ठीक है तो फिर कंपाउंड इंट्रेस्ट अमारा खतम हो गया टॉप पर यहां पर अब हम सिर्फ क्वेस्टिन्स करेंगे आगे है यह समझ आगया इसलिए जब कहते है ना की कि अलगर जमाने कि जब वो कि आही है कि जब आपको इंट्रेस्ट येना पढ़ती लगान देना पड़ेगा है ना तो वो कि सान वैसे मर जान था है क्योंकि इसको कंपाउंड इंट्रेस्ट प्रे लग नहुता इता था उसके और और चाड़ता रहता करज उसका बढ़ता रहता बढ़ता रहता तो अक्रस बाहत खतरनाक शिवल अगले सावाल शोलगर वर निया इस हुचलो एक्षाम टाम चल रहा आपमार है और सटें समद्स रूपीज 1 08 in two years and one two in three years find the principle and rate of interest simple interest rate of interest है बही बताओ एक कुछ amount लेली हमने एक्स बस दो साल के बाद 108 रुपय होगे और तीन साल के बाद 112 होगे समझार है अरे यार दो साल के बाद 108 हुए और तीन के बाद 112 होगे तो बेसिकली यहां पर एक साल में चार रुपय का इंट्रेस्टी तो आया है यह तो मैं डिरेक्टी दिख्या और सिंपल दे रख्या तो प्रिंसिपल जो था वो तो वही रहेगा है ना समझा गए तो रेट ओफ इंट्रेस्ट चार प्रिंसिपल कुछ है यह च्यार क्या है क्या का? थिंट्रेस्ट кадस मिला है विसको ब्याज मिला है छार पर सुपार में देट आइगा आर इंटू टी अपॉन हंड्रेड पी इंटू आर रेट ऑफ इंट्रेस्ट भी नहीं हो पता में प्रिंसिपल आमांड भी नहीं पता इंटू टाइम वन यह अपॉन हंड्रेड एक एक विशिन तो मारे पास यह होगी है ना है समझा रहे हैं और यह 108 रुपए बन जाते हैं कि स्वालों करों कैसे करोंगे कुछ स्टार्टिंग में प्रिंसिपल एक एक समान लो या फिर प्रिंसिपल पी मान लिए हमने तो दो साल के बाद कितना हो जाएगा सर दो साल के बाद 108 रुपआ हो रहे है तो दो साल के बाद प्रिंसिपल 108 किसके बराबर है प्रिंसिपल प्लस पी इंटू आर इंटू 2 अपॉन 100 ठीक है और सेम इसी के इसमें 112 एक्वल है सर प्रिंसिपल प्लस पी इंटू आर इंटू 3 अपॉन 100 दो एक्वेशन, दो अन्नोन P और R की वैल्यू निकलाएगी और P R की या फिर P R अपन 100 की वैल्यू 4 हैं, तो वो हम यहां से P R अपन 100 को 4 लिखके P की वैल्यू निकाल सकते हैं इसको 4 लिखे हैं, 4 टू जाए 8 तो P हमारा सिदा सा 100 आ गया और P को जब 100 लिखेंगे यहां पर P को 100 लिखो, 100 से 100 cancel out हो गया, 100 से minus R अमारा 4 आ गया देखो, औरली हो गया समझा हैं कैसे करती हैं यह amount है, amount क्या होगी principle plus interest amount क्या होगी है ना A equals to P plus I कितना हमने principle deposit किया है, या लिया था और उसको कितना ब्याश देना या लेना पड़ेगा उसको add करतेंगे principle में वो हमारे amount बन जाएगी next question सो लोगर हो भई जान रखवाई यसे काम चलेगा नहीं है ना देख सुरू से शुरू करते हैं इसको सार्टेंग से स्टार्ट कर रहे हैं तो यह क्या रहे है कि सर्टें सम अमाउंट्स तू रूपीज सर्टें सम अतना पुछ प्रिंसिपल छीग है अमाउंट्स तू रूपीज रूपीज बन जीरो एट। इकसो आट्रुप हो गया तो अमांट क्या हुदते है प्रिंसिपल प्लस इंट्रस्ट्फ आपको कि uniform पी- आरटी अपौन हंडर je ऐख高 एक सो आट रुपा होगे पी आर रेट मेनी पता हैं इसमें किने रόσता ने आट को इन प्रिंसिपल प्लस इंट्रेस्ट इंट्रेस्ट होता है पी आर्टी अपॉन हंड्रेड बस कि दो एक्रेशन दो अन्नोन कि एक बर इनको सब्ट्रेक्ट कर दो तो पी आर अपॉन हंडड़ की वैल्यों आगी यहां से चार देखना यह एक विशन वन है यह एक विशन टू है अब मैं टू माइनस वन करूंगा तो पी से पी कट जाएगा उससाइड आ जाएगा फॉर औ उपर टू पी आर है तो वन पी आर अपॉन हंड़र्ड की वैल्यों आगी फॉर पी आर अपॉन हंड़र्ड को पॉर पूट कर यहां पे पी आर अपॉन हंड़र्ड को पॉर पूट कर तो फॉर टू जाएट एट जाएगे माइनस जाएगा तो पी की वैल्लियों आगी 108 में से 8 गया 100 तो P की value आगी यहाँ पे 100 और P जब 100 हो गया तो P को 100 पुट कर यहाँ भी 100 पुट कर तो 108 में से 100 माइनस होगा P तो यह बच गया 8 8 equals to P था 100 तो 100 से 100 cancel out हो जाएगा 2R R की value 4 बता हुए सवाल सॉल्व करो प्राइब सब्सकيع कर दो कि यह बता हुए बताओ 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 At what simple interest of rate At what simple rate of interest Sell a sum of money doubles itself in 4 years क्या interest rate रखें भई कि 4 साल बाद पैसे हमारे कितने हो जाएं डबल हो जाएं सर बताओ करकर और फिरों 2x हो रही है 50 तो नहीं होगा बैटा 50 तो नहीं होगा बैटा at what simple rate of interest प्रिंसिपल कुछ हमने लिया पहले तो प्रिंसिपल हमने एक्स लिया अमाउंट दे दिया इसने टू एक्स ठीक है तो amount equals to principal plus interest होता है 2x equals to x plus interest interest कितना कमाया उसने x का interest कमाया interest x का ही कमाया उसने और interest simple interest x किसके इकवल है P R T upon 100 एक से एक सक्ट गया 25 आर की वेल्यू 25 परसेंट एक सेंड का कुश्चन थाया नेक्स्ट करते हैं भैंट दा कमपाउंट इंट्रेस्ट रूपीज 5 थाउजंड निकालने 8 पर एनम फॉर 2 येर्स कंपाउंडिंग बिंडन अन्वली छोटे से असान असान से सवाल है फटाफट कर दो असान असान से सवाल है फटाफट कर दो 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 आप इब बतों कियो को चलो एक में नदेदियो तोंको मैं स्वाल्व कर रहा हूं तुम करते रहे हूं कंपाउंट इंटर्स रिकालना है लेकिन हमें तो अमाउंट का फोर्मूला पता है बस अमाउंट का पता है बएए अमाउंट का उत्ती ती प्रिंसिपल यह क्या लिखा हमने वन प्लस एट बाई हंड्रड यह यह लिखा हमने रेस्टू पावर टी टी है टू खत्म हो कैसा वाज यह अमाउंट आगी सिंपल इंट्रेस्ट निकालने के लिए अमाउंट में से प्रिंसिपल पांच जार रूपर माइनस कर देंगे करते रहे ना है समझा गया है एट रिट्टी टू आएगा यार एट थर्टी टू आएगा देख दो दिन दरीके से करते हैं सौन कैसे करते हैं एक तो यह देख लें इसको जब खूलना हो ना इसको 108 अपूल लिखी मत सिधा यह लिख और उसका स्क्वेर है एप्लस बीका होल स्क्वेर है करते पूरे और माइनस क्या गरना इसमें से पांच और मैंनस करने को इसने निकालने के लिए इसमें से प्रिंसपल माइनस भी तो गरना बड़ेगा तो यह वं से पांच जाएगा तो यह पांच जारवन से मल्टिप्लाई होगा तो पांच जरा जाएगा प्लस 5000 मेंस 5000 कटेगा तो मारे पास यह बस यह बचा है तो अब 64 इंटू 5 और निच्छे तीन जिरो से चार जिरो में से 3-0 गटेएंगी अपन यहीं बचेगा समझा रहे हैं इसको इस से लिखा है प्लस इसको आगे पार से मल्टिप्लाईंगे 2-0 से 2-0 कटेगी फिफ्टी इन्टू 200 हांडर्ड इन्टू 800 800 5 बन जा 5 2 जा 2 से 32, 800 प्लस 32 832 रुप है calculation करने और सिखा दिये आपको असानी सी calculation कैसे करने है नहीं तो 108 का स्क्वेर करते रहोगे और फिर वो गलती कर दोगे फिर वो कुछ बोलोगे 1338 बताने क्या बोलने को है ना ऐसी calculate कर लोगे असानी से पर इसी में ध्यान से देख अगर तेरे को सिर्फ और सिर्फ compounders निकालना होता तो ये शुरू में ही गाट देता तो square जब कर रहा होता है इन्हों को multiply वही किया है ना point amount for rupees 80,000 at 10% पर एनम compounded by annually for two years अब पेपर में सवाल आगे आप कैसे solve करोगे दिमाग लगाओ फिर मैं समझाओं का question तो में में को करवा नहीं है है ना है जो वीडियों यह नहीं है क्योंकि एक नया सवाल आएगा पता नहीं कैसे language देगा वह इतनी मुश्चिल देने नीची है उसको हम सारे टाइप की question हम करें लेंगे अ करे लेंगे करे लेंगे कर लेंगे कर लेंगे कर लेंगे कर लेंगे वरोबै स्वाल्बुकरों पटाव पटण स्वाल्बुकर के मेरकों पतावु अब सर्थ सवाल तु अमोंट में निकालने अमोंट तो फूरमुला में पता है पी इंटु वन प्लस अपॉन अपॉन हंड्रड रेस्टू पावर टी अबट ये बाइन वली का मतलब क्या है सर वाइन मतलब दो एनुवली मतलब एक साल में एक साल में दो बार चैप दस परसेंट लग रहा है तो बिसिकली बाइन वली का मतलब है हर six months और उपर टाइम नहीं आता है ये आता है periods कि परेटिंग में लिख दिया है कि periods for which interest has to be implemented कितनी time कितनी circle चलेंगे कितनी periods चलेंगे वाँ पर है न वो दस परसेंट पर एननम का interest है लेकिन वो बाइन वली हो रहे है कुछ समझा रहे है कि कंपाउंड पाइन वल्यू रहे है देखो जो मैंने लिखा है ना सवाल में देखते ही वो नहीं लिखना होता है पहले सवाल को समझना जरूरी है इधर देखता चोड़ दूसरे प्रिंशिपल वह देखते हैं 10 पर सेंट पर एननम है 10 पर सेंट एक साल का रेट है यह अगर हम बारा महिने पे कंपाउंड कर रहे हो तो दस परसेंट लगता बट कंपाउंड इड़ दे दिया 12 महिने पे 10 पर सेंट लग रहा है весь पैंड मतलब 6 महिने पे 6 महिने पे क्तना पर सेंट लगेगा पांच परसेंट सो बिसिकली तो गया पाइफ परसेंट का रेट आदधा हो गया और टाइम पिरिएड हो गया हमारा कि ग्यूंज आले ना विसिकली फूर साइकिल ऑफ शिक्स मंथ्स कि ये समझा यह इसका मतलब क्या है अब मैंने आपकूष जब एक्जांब स्वेर्थ है तब मैंने का था कि हाजात रुपए मेने साक्षी को दिये थे यह तो रुपयéd सत्र वब क्या था कि मन्तली सेकाडा थे मंतली क disp अब मैं कहा दूं एंग्विश में बात कर रहे हैं आम मैं कहा दूं सच्छी आफ पे में 24% interest rate वो किसर अलपे 24% interest rate बट फिर मैं कहा दूं कि बट दमाउंट विल बी compounded monthly amount of monthly compounded हो रहे हैं तो yearly उसको पैले 24% interest rate देना था तो थाउजन रुपीज पे 24% जब निकाल लोगे तो टूफुर्टी आजेगा सिद्धासा थाउजन का टूफुर्टी परसें टूफुर्टी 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 रुपया उसको interest interest के देने थे सिर्ट ये compounded annually था अब मैं कहा दूफुर्टी अब कितना दिन होगा ध्यान से देखना अब हमारी amount उसको इतनी उसको final interest देना था और उसको पैसे कितने देने थे total amount कितनी थी amount उसको वापस पे करनी है इतनी amount उसको वापस पे करनी है एक साल के बाद समझाया यह इस किस में था जब 24% अनुवली था और compound अनुवली हो रहा था अब मैं कहते हैं साक्षी अपन कंपाउंड मंतली करेंगे बाई तरको हर महीने ब्याज पर भी ब्याज देना होगा समझाया तो अब रेट of interest कितना किमा अब रेट तो होगया अमारा 24 by 12 मतलब 2% per month यह होगा मारे rate 2 रुपे सेकटा जो आमने बुलना था है ना 2% per month लेकिन कितनी cycle चलेंगी 12 cycle चलेंगी 12 महीने 12 महीने देना होगा 1000 into 1 plus 2 by 100 raised to power 12 अब यह इतनी amount देनी होगी 2 by 100 होगा बिसिकली 102 by 100 मतलब 1.02 raised to power 12 into 1000 तो 1.02 raised to power 12 देखते हैं कितना होता है यह यह जाएगा भाई मारा 1.26824 इसमे 1000 मुल्टिप्लाइ करेंगे तो 1.268.24 रुपीज यह होगा हमारा 1.268.24 रुपीज अब समझाया इंटरस तो 24% ही था हमारा बट सिर्फ कंपाउंड जब एन्वली हो रहा था तो इतना ही पैसा पेकरना था बट जब अब कंपाउंड इड एवरी मन्थ हो रहा है तो हमें ज्यादा पैसा पेकरना बट रहे हैं समझाया यह हमारा नेट 26.8 परसेंट का इंटरस्ट रेट बन जे गया नेट एक साल के आपसे देखें यह तो बोला मैंने 24 ही था बट जब मैंने कंपाउंड इड मन्तली कर दिया तो यह ज्यादा हो गया समझाया रहे है ऐसे ही इस सवाल में 10 पर एनम एक साल का जो तुस परसेंट देना आपको बट अब कंपाउंड आपका बंतली हर 6 महीने बाद आपका प्रिंसिपल आम होट बढ़ी के चेंज हो जाएगा पहले प्रिंसिपल असी अजार था तो च्छा महीने बाद असी अज प्लस असी अजार का चामेने का इंट्रस्ट बन है ना मोतना हो जाएगा समझाया कैं से चेटंट फाउनफ फाउनफ कंपाउंड इंट आंड रूपीस एटेन पोसेंट पर एनम for 9 months compounded quarterly quarterly कंपाउंड गर एपम वाटर कितना होता है वन बाई फॉर यह होता है यह क्वाटर इस वन बाई पॉर ओफ एनिफिंग कर गर सॉंप दिमाग मच्छा ला इतना पैंच ला अंसवर बता मेरेको फटा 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 फट मेरेको अंसवर बताओ नहीं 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 कमपाउंड इंट्रेस्ट निकालने दस हजार रुपे पर 10 पर अन्नम पोर नाइन मंट्स इंट्रेस ने दे दिया 10 पर अन्नम ठीक है 10 पर सेंट एक एनवल का है इंट्रेस रेट कितना हो गया और तो पॉइंट फैसन पर प्वाटर अब एक वाटर में कितने महीने होंगे एंट्रेस एक साल में बारा महीने होते हैं तीन महीने होंगे पर क्वाटर समझा गया ऐसे कर गी निकाल लेंगे तो थ्री मंट्स का एक वाटर बनेगा हमारा और नाइन मंट्स की साइकल है टोटल नाइन मंट्स है तो टोटल नाइन मंट्स अपोन थ्री मंट्स का एक बनेगे तो बैसिकली थ्री साइकल्स चलेंगी थ्री साइकल्स चलेंगी तो थैन थाउसेंड इंटू वन प्लस इंट्रेट कीतना है बैई 2.5 अपॉन हंड्रेड रिज्टू पावर थ्री स्वाल कर लेंगे यंस वर निकलाएगा ठीक है नेक्स्ट फटाफट सवाल करते हैं बैई पांचे सवाल हो रहा है पांचे सवाल दिफ्रेंस बिविन कंपावंड इंट्रेस्ट और सिंपल इंट्रेस्ट के बीच का डिफ्रेंस दे रखा है 320 रुपए ज्यान से देखना ज्यान से देखना मैं क्या लेख रहा हूं कि प्रिंसिपल हमने लिया और दो ही साल है इसलिए मैं छोड़े से कर रहा हूं कि हमने प्रिंसिपल एक अमॉंट ली और वह कितनी ब till ऻो यह कि यह इए जो मारा पैसा था वह इतना हो गया अगले और वह पैसे कितना हो गया कि यह किसका केस था कंपाउंड इंटरेस्ट का इसमें से क्या माइनस कर दिया हम नहीं इसकी इसकी अमाउंट माइनस करो उसकी इंटरेस्ट के बीच का डिफेरेंस आजाएगा अमाउंट इकोल्स टूट प्लस आई है दोनों केस में यह अमाउंट बन है और यह अमाउंट टू है अब इन दोनों अमाउंट का अगर मैं डिफेरेंस करूंगा अमांट का difference किसके equal होगा i2 minus i1 interest के difference के equal ही होगा देखो क्योंकि peanut से peanut पुकाई जाएगा so basically मैं amount का difference कर गता हूँ है amount कितनी होगी principle plus p into r r है 10 t upon 100 समझा गया बई इसको solve करो और principle निकालनो इसको solve करो यह difference दे रखा है 372 के equal यह equation बनानी ही है बस equation बनानी ही हलकी सी मुश्किल होती है बस बागती सब तो आप करील होगे देखो कुछ भी करने की ज़रूत भी निए इसमें ज्यान से देखना ज्यान से देखना इसको यह जीरो से जीरो गया यह जीरो से जीरो गया यह 11 इंटू 11 यह देखना यह कितना है ट्वंटी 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 पी प्लस पी ट्वंटी वन पी यही है क्या यही है यह नहीं है साक्षी इसको लेंगे ना नहीं यह ट्वंटी हुआ यह अपॉन हंडड़ है यह हंड़ड सीधा उपर लेके गए तो बिसिकली यह भी तो हंड़ड से मल्टिप्लाई होगा इसको भी हंड़ड पी अपॉन हंड़ड लिखेंगे तभी तो यह हंड़ड उपर जाएगा ऐसे सीधा थोड़े नहीं की जा सकते हैं यह धान रखो यह इन चुझोगा है ना दिम्मा खुलो रखो पर अब यह 20 प्लस 100 120 तो बिसिकली यह 120 पी हो गया तो 120 पी माइनस 120 पी इक्वल्स टू पी पर प्रिंसिपल हो गया 372 00 सीधा सांस्वार आगया एक सब्सक्राइब हो गया आगे बढ़ते हैं राम इन्वेस्टी डिन अ पर्टिकुलर समेट 12 पर एंदम विद बन फिस फ्रेंट्स शाम रामू निशामू को बारा परसेंट पर एंदम पे पैसा दिया एंड सिमिलरी अमांट इन बैंक विट पेस इंट्रेस्ट पर एंद इन्वली दोन्नों को दिया 12-12 परसेंट में लेकिन वो 12 परसेंट देगा एक साल के और यह हर 6 महिने में 6-6 परसेंट देता रहेगा साल में 12 परसेंट बट यह हर 6 महिने के साबसे कंपाउंड हो रहा है समझा रहे हैं the difference between amounts received after one year was rupees 1800 find the total sum invested by कि अ अ है अ कि यह है किए कि अ चारे कि अच्चा साल के बाद 800 रुपे रहे हैं तो देखो्ग इसने चछ फ्रीव पिशल से मेच किया के पिछले जैसे था तो और 1 साल के बाद एक सो बारा बाय हंडर्ड इतना मॉंट उसको मिलेगा जेट एक यह तो मिला उसको अपने के middle sorry जुब जो अपने दोस्त श्याम से श्याम से मिला इतना ठीग है और बैंक से कितना मिलआ बेंक से मिला पी इंटू 106 अपॉन यही जो है ना 6 परसेंट ही होगा 6 महीने गा तो 6 महीने बाद 106 अपॉन 100 मिला इंटू 106 अपॉन 100 समझा गया वई यह समझा गया क्या लिख दिया यह बिसिकली क्या लिख है है पी इंटू 1 प्लस आर है सिक्स अपॉन 100 और उपर टाइम पिरेड है क्योंकि साइकल चल रही है बस यही तो मैंने लिखा है एक सुच्छे बाइसों को दो बार मिल्टिप्लाइब कर दिया अब चीक है और यह दे रख्या हमें अब इसको सॉल्व करना है अब हो जाएगा कुछ नहीं समस्क्राइब करें कि अपने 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 करते रहना अब यूट्यूब बालो सुन रहे है वो सब ठीक है हो गया इस दिए कंपाउंड इंट्रेस्ट उन सर्थेन सम फोर थ्री एर्स है 20 पर एनम इस 728 वाट इस दा सम इन्वेस्टेट बताऊं कंपाउंड इंट्रेस्ट दिए तीन साल के बाद 728 रुपीज निकालो कि सॉल्व करो कि समझ आ रहे है ना इस दिए अपने बता रखे परमाउंड में से प्रिंसिपल माइनस करें तो वह इंट्रेस आ जाएगा जो कि इंट्रेस्ट इसने दे रखा यह सम इन्वेस्टेट मतले प्रिंसिपली प्रिंसिपल अपने को निकालना है सर्व निकाल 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 सॉल्व कर क्या लिखेगा हम सर्थ अमाउंट का फॉर्मुला आपने बता रखे पी इंटु वन प्लस आर कितना है आर बोलो आर कितना है भाई आर 20 अपन 100 3 years minus P equals 2 बस हो कया सो लुए 0 से 0 गया basically 1 by 5 6 by 5 raise to power 3 minus 1 into P equals to 728 8, solve गर रहे ना, 36, 26, 26, 26 upon 125, यह करेंगे, एक्यांट में से 8 गया, और 125 इंटू 8 करो, हजारी आ गया गया, एक्यांट में से 8 करेंगे, हजारी आ गया, यार फटा-फट सोल्व हो गया, इधना तो कुछ था भी नहीं, इसमें, तो सोलम अपन एक्यांट मैंनस यह मतलब डोसो आपन एक्यांट माईनस एक्यांट माईनस एक्यांट सबस्क्राइब सोलमे 625 गए, 9191 बन जा 91 एच जा 728 और 8 into 125 जाओजन, पृता फट डासे सवाल सवाल गरने अगला कोशिर लिखते हैं, सब्सक्राइब कर चुक है मैंने बताए था कैसे करोगे बताओ क्या लिखो प्रिंसिपल कितना है हमारा प्रिंसिपल 10,000 है ठीक है इन्टू एक सो वन अंडर्ड टैन अपॉन हंड्रेड यह हमारे एक साल के बाद मिला 108 अपॉन हंड्रेड इन्टू 1112 अपॉन फेतम हो गया सर कुछ थाई नहीं सर इसमें तो सर चीक है दो जिरो दो जिरो दो जिरो दो जिरो एक जिरो एक जिरो अब इसको इससे करके फिर इससे कर लें ना मुल्टिप्लाइब बस हमारा लास्ट क्वेशन है भाई आज का वट इस दे कंपाउंड इंट्रेस्ट रिचीव और इसको गर से स्वाल्व तरके आएंगे ठीक है एक अच्छा कोश्य नहीं है हाँ बई कर लिया नौट इसको अच्छा कोश्य निसको सौल्व करना आपकी थोड़ी सी प्रेक्टिस ही हो जाएगी शीट आपको मिल जाएगी जो भी ओनलाइन वाले उनको भी चीए तो आप टेलेग्राम गुरूप पे जोइन कर सकत यह आप ओफर अंग्रास में आ सकते हैं थेंक यू पर जोइनिंग दे क्लास थेंक यू पर जोइनिंग एपी क्लास मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में एक ने टॉपक के साथ सीवीटी के तयारी करेंगे साथ में मिलके तब तक के लिए धन्यवाद